नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे किस्से के बारे में बताने वाला हूं जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाओगे। ये कहानी है बॉलीवुड के खिलाड़ी यानी अक्षय कुमार की फिल्म अतरंगी रे की और इसके पीछे के अफसोस भरे किस्से की। अब भाई फिल्म तो आपने देखी होगी, पर क्या आपको पता है कि इस फिल्म के डायरेक्टर आनंद एल राय को इस फिल्म की रिलीज के बाद पछतावा हो रहा है। और ये कोई आज की बात नहीं है, बल्कि पूरे चार साल बाद। तो चलिए आपको बता दें कि आनंद एल राय को आज पछतावा क्यों हो रहा है। दरअसल ये फिल्म 2021 में डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर सीधे रिलीज कर दी गई थी। वजह उस वक्त भाई साहब कोरोना का कांड चल रहा था, सिनेमा घर बंद थे और लोग घर बैठे ओटीटी पर धड़ाधड़ फिल्में देख रहे थे। ऐसे में अतरंगी रे को भी थिएटर की बजाय ओटीटी पर डाल दिया गया। अब आनंद एल राय साहब को लगता है कि शायद उन्हें थोड़ा और इंतजार करना चाहिए था ताकि ये फिल्म थिएटर में रिलीज हो पाती। उन्होंने कहा, देखिए उस वक्त कोई दूसरा ऑप्शन तो था नहीं, लेकिन अब लगता है कि थोड़ा और रुक जाना चाहिए था। अब यहाँ बात ये है कि इस फिल्म में जो इमोशन है वो थिएटर के बड़े पर्दे पर और डार्क रूम में ही महसूस हो सकता था। एकदम दमदार डायलॉग्स, रोमांटिक सीन और अक्षय कुमार का करिश्मा, सब कुछ बड़े स्क्रीन पर कुछ और ही बात करता। वैसे दोस्तों इस फिल्म में अक्षय का कैमियो रोल था, लेकिन फिर भी उनकी और सारा अली खान की जोड़ी ने धमाल मचा दिया था। हाँ, उम्र का थोड़ा सा गैप था, अक्षय भाई संतावन के और सारा उनतीस की, मतलब पूरे 28 साल का फासला। लेकिन फिल्म में केमिस्ट्री ऐसी थी कि लोग भूल गए थे। और भाई धनुष तो थे ही, उनकी एक्टिंग ने सबका दिल जीत लिया था। अब आनंद एल राय को इस बात का अफसोस है कि लोगों को ये फिल्म बड़े पर्दे पर देखने का एक्सपीरियंस नहीं मिल पाया। उन्होंने कहा, मुझे बहुत प्यार मिला इस फिल्म के लिए, लेकिन अब लगता है कि इसे बड़े पर्दे पर रिलीज करना चाहिए था। तो दोस्तों अगर आपने अभी तक अतरंगी रे नहीं देखी तो जाइए डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर और देखिए, क्योंकि भाई फिल्म एकदम लाजवाब है। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए धमाके के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, देखते रहिए।